2013 से पहले के आकड़े ऊठाली जी आप और 2014 के बाद के आकड़े ऊठाली जी आप तो आपको पता चल जाएगा कि कौन से आकड़े बढ़े और कौन से आकड़े खतम हुए सबसे ज्यादा आगर आखड़ा कोई हुआ है तो बेरोजगारी और भष्टा-चार का हुए देश के अंदर द मतर हुए 2014 के बाद आगर इस देश में महंगाई बड़ी है तो देश के पर्धान-मंत्री के सरप्रस्ति में बढ़ी है बेरोजगारी बड़ी है तो देश के परधान मंतरी के सरपरस्ति में बड़ी है अरे हम क्या कहरे हैं हम जाज की तो मांग कर रहे हैं कंगना अपने आपका आपा तो साफ करनी पाई हैं तो वो देश की जंता की बात और कौमराच की बात कैसे करेंगी यार मुझे बताईए सांसाजीत की सब कुछ होगे क्यों नहीं जारी बलतकार के लिए क्यों नहीं बोल रही मैलाओं के लिए क्यों नहीं बात कर रही बेरोजगारी की क्यों नहीं बात कर रही बश्टाचार की तरह से देश में बेरोजगारी और भर्ष्टचार जिस तरह से फैल रहा है उसको लेकर यहां पर प्रोटेश कर रहे हैं सरकार के खिला भाई साब है मैं इसे जानने की कोशिस कर रहा हूं क्या लग रहा है सर सच में देश में बेरोजगारी और भर्ष्टचार फैला है नहीं चैनल में रहते हैं कि बेरोजगारी बड़ी नहीं में गई बड़ी नहीं है आप से जानने की कोशिस कर रहा हूं कि 78 सान इस देश को अजाद हुए हो गया है और एक दोनों पार्टिया कभी भी पच्छ में रहती है कॉंग्रेस पार्टी तो कभी बीजेपी और इस दोनों प पता चल जाएगा कि कौन से आखड़े बड़े और कौन से आखड़े खतम हुए सबसे ज़्यादा अगर आखड़ा को हुआ है तो बेरोजगारी और भष्टाचार का हुए देश के अंदर दो हजार चोदा के बाद अगर इस देश में महंगाई बड़ी है तो देश के पर नहीं के सासंकाल में मोदी जी क्यों आज से पहले क्या भारत नहीं था आपने कंगना रावत का ब्याद नहीं सुना कंगना रावत है क्या चीज़े कंगना रावत कंगना रावत अपना आपको सोचे उसके बाद इस देश की बात करे अरे फिलम बनाना आप आम नागरिक है आप एक आम विक्ति है वो सांसद है पालियामेंट सदस से हैं सांसद होने के बाद ये करीमा उनके शब्द बोलना अच्छे लगते हैं आपको आपको लगते होंगे अच्छे मुझे तो नहीं अच्छे लगते हैं इस देश के लिए आप कांग्रेस के इसलिए आपके नहीं था आज से पहले तो पढ़ी सड़कों पर जाकर नहीं बैटी अगर सांसाद नहीं थी तो क्या जंता की वाज उठाने न चाहिए थी बेर रोजगारी की वाज उठाने ने चाहिए आज जो हिंदुस्तान में बलतकार के हाथ से गुजर रहे हैं क्या कंगना को उनके पाथ जानानी चाहिए महिला को जिन पहलवान महिला को यह मारा गया था क्या उस महिला के पाथ जानानी चाहिए किसकी बात कर रहे हो कंगना से कहो कि पहले अपना गिरे बांद देखे उसके बाद कॉंग्रेस के सिपाई कंगना अपने आपका आपका तो साफ करनी पाई है तो वो देश की जंता की बात कैसे करेंगी मुझे बताई है सांसच जीत की सब कुछ होगे क्यों नहीं जारी बलतकार के लिए क्यों नहीं बोल रही महिलाओं के लिए क्यों नहीं बात कर रही बेरोजगारी की क्यों नहीं बात कर रही बश्टाचार की बात क्यों नहीं कर रही तो भाई वो सिर्फ कहते हैं ना डमरू बजाओ इमेर्जंसी फिल्म आ रही है कॉंग्रेश के कर्थूटों को वह दुनिया के सामने एक्सपोज करने वाली है वो जनता बताएगी जनता जनारदन बताएगी जनता तो बतादी क्या जनता बताएगी फिलम तो आने दो जूट बोलकर हिंदू मुसलमान करकर बेरोजगारी का अखड़ा छुपाकर महिंगाई का अखड़ा छुपाकर किसानों का अखड़ा छुपाकर अगनी परिक्षा का काम जो कंगना ने किया है अब जंता पूछेगी कि दो महीने से। कंगना अपने संस्ते छेत्र में भी नहीं कर सकी быть क्या सवाल और जवाब करेगी अभी तो वक्त आया है तक्त बदलेगा ताज बदलेगा इन बहीमानों का राज बदलेगा दो से तरी मेने के अंदर यह सब जाएंगे आम आपको बता देना चाहिए आप लोग जीस तरह से यहां पर भरश्ट अचार और बेरुजगारी पर जीस तरह से आप मेरी बात को पूरा सही दिखा रहे हैं अगर आपको और मेरा गढ़बंदन होता आपकी मेरी समझोता है तो आप कुछ बातों को इसमें से कार देते को अच्छी बातों कार देते या बुरी बातों कार देते जो बंदा जाज कर रहा है आप यह देखिए इलेक्शन से पहले आईडानी ने शेर बजार सारा खरीद ली उसके बाद घाता दिखा दे किसका नुकसान हुआ आप देखिए देखिए मैं आप यहां पर रोकूंगा आप जब भंसते हैं ना आप लोग को पाले कर्थू पे सामने आते हैं तो आप लोग मीडिया को कहते हैं कि यह गो अरे हम जाच की मांग तो कर रहे हैं देश के परधान मंतरी जुमले बाजों की सरकारों को चला का लाल के लिए जाच में नहीं को बुलाया जा रहा है ना राहूल गांदी जी बात को रखते तो पारलेमेंट में माइक पंग जड़ते हैं उनकी सवाल जवाब नहीं होने द सरकार का दिखा रहे हैं कि वह जबाब देगा हम विपक्ष के नेता हैं विपक्ष की जनता हैं देश की जनता सवाल जवाब करेंगे अठा साल बात देश की जनता जो कॉंग्रेस की बात सुलेगी और कॉंग्रेस अब लोगों देश की जनता की आवाज उठाएगी कॉंग्रेस अजयादी से लेकर ना बता देना चातौं आपको अजयादी से लेकर आज तक चितना खून पसीना देश के लिए कॉंग्रेस पार्टी ने भाया आ है एक भाचपागा नाम बता दो अजयादी से लेकर ये तो चिठी दे कर आए थे वाचपाई साव अंगरेजों को माफी नामा मांग कर आए थे ये तो रसेस के लोग उनकी गोती में बैटे थे ये कॉंग्रेस के सिपाई थे ये देश के लोग थे जिनों आजाद्धी के लिए अपनी कुर्बानिया दी थी सटकों पर लेटे व देखिए जो गल्ट करेगा वो जेल में जाएगा अगर अर्विन के जिवाल जी गलत है जो जाच का अदेश आएगा अगर जाच उनको दोशी करार देती है तो वो जेल में जाएंगे हम खिलाफ रहेंगे रुकत में उनके साथ चल रहे हैं उन पर जो भी सुप्रीम कोड का फैसल आएगा अगर उनको दोशी करार दिया जाता है एक लाश कोश्चन आप से मैं करूंगा जिस तरह से अभी आपने कनहया कुमार को देखा जिस तरह से मन से वो बोल रहे थे कॉंग्रेस के बड़ा निता है वो कह रहे हैं कि भारती जयंता पार्टी फिरह का ये जंड़ा लेकर आई कि भारत को हिंदू राष्ट बनाएंगे लेकिन अब वो मोदी राष्ट अचा है हूँ अडानी राष्ट की बात कर रहे थे क्या लग रहा है कि जो काम BJP छोड़ दिये उसको कांग्रेस फुरा करें कि क्योंकि राम मंदीर का जो दर्बाजा था वो कांग्रेस खुलवाय थे मैं तो कह रहा है कि कांग्रेस ने खुलवाई थी ने अंदर राजीव गांदी जी जब यह मसला सामने आया तो राजीव गांदी जी गई ते दोनु समुदाओं को साथ बिठाया था मंदिर का ताला खोला था वहां आरती करें तक वहां होती भी आ रही थी लेकिन हम मंदिर पर आएंगे हम राम को लाएं यह राम कोना सावाल हमारा मेंसलमान होकर मुझे जै sprink लगाने में कोई दिक्कत नियों सलाल पर करने में में कोई दिक्कत कि देश के लोगों की ले हैते Ci चलिए अब 78 साल बाद लोगों की आवाज उठाना देश की जनता का जो जिस तरह से बेरोजगारी बेस्टेशारी आवाज उठाना भी आप लोगों की दिकत नहीं होगी तो नेशनल दस्तक की आप से गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें.